नमस्कार दोस्तों, परमजीत सिंह कैली हब्स आयुर्वेदा से आज आपके सामने एक बार फिर। और आज मैं हूं गांव हरनौली, डिस्ट्रिक्ट यमुनानगर, हरियाणा से जो है मैं इस समय लाइव शूट कर रहा हूं। और मेरे साथ जो है किसान हैं सद्दाम जी। आपका मोबाइल नंबर क्या है जी?
चौरानवे छः सौ साठ जी सत्तर सात छियासी।
ठीक है, तो ये गन्ना है, इस गन्ने की वीडियो हमने शुरुआत में भी डाली थी लगभग जून के आसपास शायद हमने, है ना।
जी जी जी।
और शुरू से ही जो है इस गन्ने में हम कैली हब्स को हमने यूज़ किया है, चाहे हमने कोई भी प्रोडक्ट यूज़ किया हो।
हाँ जी हाँ।
तो जब भी आपने जैसे बताया कि फर्टिलाइज़र जब भी आपने डाला है तो आपने कोई ना कोई प्रोडक्ट उसके साथ मिलाया और तब उसको डाला है।
जी। हाँ जी बस जो भी खाद गिरा जी जब भी खाद गिरा जी फ़सल रक्षक या कायाकल्प ये लड़ाई जी बस।
जी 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 जी, ठीक है। तो अभी अगर हम देखें गन्ने की जो पोजीशन है, जैसे हमने देखा है गन्ना, और जो है गन्ना ठीक है जी आपके हिसाब से?
हाँ जी गन्ना बढ़िया जी।
गन्ने की मोटाई, गन्ने की लंबाई, अगर मैं लंबाई की भी बात करूं तो कितनी हाइट लेके होगा लगभग?
मोटाई लंबाई सोलह फुट हो गई सत्रह अठारह अठारह फुट जी।
सत्रह फुट के आसपास जो है हमें नज़र आ रही है देखने में, हमें ऐसा महसूस हो रहा है।
जी जी।
और पत्ते की जो रंगत है, गन्ने की मोटाई जो है वो भी
जी जी। बेस्ट है जी बहुत।
बहुत बढ़िया है इसमें, ठीक है।
जी जी।
और एक जो है सबसे बड़ी बात मैं आपको ये बता दूं कि इस गन्ने में अगर हम बात करें सिंथेटिक पेस्टिसाइड की, क्या क्या यूज़ किया आपने पेस्टिसाइड के रूप में, स्प्रे के रूप में क्या क्या दिया आपने इसमें अभी तक?
जी। स्प्रे में तो कुछ नहीं दिया जी बाल जी। बस जी वो जी दवाइयाँ गिरी जी बस दो तीन बार जी।
मतलब अभी तक जो है आज हम 11 सितंबर 2000 2022 की जो है ये आज की तारीख है, और आज की तारीख तक इस गन्ने के मतलब इस गन्ने में क्या है कि मैक्सिमम गन्ने में आपने कोई पेस्टिसाइड आपने यूज़ ही नहीं किया।
कोई से स्प्रे नहीं करे जी माने जी बस जब भी दवाई गिरी जी खाद गिरा जी शुरू ते लेकर इब लग जी सारे वहाँ कायाकल्प या फ़सल रक्षक गिरे जी।
जी ठीक है, को ही हमने यूज़ किया है।
जी जी।
तो मतलब ये है कि अब तक जो है गन्ने में किसी भी तरह का कोई सिंथेटिक पेस्टिसाइड जो है वो यूज़ नहीं हुआ है।
जी।
और उसके बावजूद गन्ना अगर आप देखें, गन्ने की मोटाई आप देख सकते हैं, गन्ने की आप हाइट आप देख सकते हैं, और गन्ने की रंगत आप देख सकते हैं। मतलब बहुत जो है बेहतरीन जो है गन्ना वो आपके सामने है। कोई भी मेरा बंधु जो है, कोई मेरा किसान भाई अगर फील्ड विजिट करना चाहता है, नंबर आपके पास आ गया, एड्रेस आपके पास आ गया, तो आप ज़रूर जो है इस फील्ड को आप देखें, क्योंकि ये बहुत सही तरह से जो है फार्मिंग जो है वो कर रहे हैं। और कैली हब्स के अकॉर्डिंग जैसा जैसा इनको गाइड किया गया वैसे।